बिजनवर में पुलिस को काफी लंबे समय से चोरी की घटनाओं को अंजाम दे कर चिनोती दे रहे चोर आखिर कार पुलिस के हत्ते चड़ी गए तरदर्द बने चोरों को स्वाट सर्वलांस और स्थाने पुलिस द्वारा मंगलवार को चोरी के माल के साथ ग्रफतार कर लिया गया है ग्रफतार हुए चोरों ने पांच चोरियों को अंजाम दिया था जिसका आज पुलिस द्वारा खुलासा किया गया बिजनौर पुलिस अधिक्षक द्वारा लगातार चोरी की घटनाओं को रोकने के लिए चलाए जा रहे अभ्यान में चानपर पुलिस और स्वाट टीम ने 25,000 के इनामी सहे तीन शातिर चोरों को ग्रिफतार कर लिया है पकड़े कर शातिर चोरों के अपास से पुलिस ने चोरी के 31 मुबाइल फोन्स, सफेद पिली धातू के आभूशड, एक एल आईडी, साथ बैटरी, नलकूपों से चोरी हुए बिजली के तार, 2315 बोर के तमंचे, 4 जिन्दा कार्टूस, 1 चाकू और 5 लोही की रोट बरामत क है, शातिर चोरों पर गेंग्स्टर की भी करिवाही की जाएगी. रामपाल तो इसमें से चांदपूर कस्बे के रहने वाले हैं, एक अम्रुभा के रहने वाला है, इसमें गुलजार, उत्रकूर्चीद, एक शातिर जो है, चोर है, इसके बिरुद, कोतवाली शहर में पूर्व से ही करीब 6 मुकदमे हैं, और गेंगेश्टर की कारवाई जो चांदपूर की एक मुबाईल चोरी और एक घर में चोरी हुई थी, और तीन सिवाला कला की जो मोटरों से तार निकाल करके चोरी कल लेते थी, किस प्रकार कुल पांच घटनाओं का अनाबर्ण हुआ, इनके कबजे से 31 मुबाईल, 1 LED, सफेद और पीली धाज के जिवर जात, मूर्थी और सिक्के, साथ बैटरी, बिजली के तार, और दो तमंचे, एक चाकू, और कुछ रॉड बरामद हुई है लोहे से जिनसे तोड़ते थे, शटरोगा राकू, इस प्रकार जो है, तीन अभ्यूद गिरफतार हुए, इनके कबजे से काफी शामान बरामद देखती रहिए, डीबी भारती समचार, नजर हर खबर पर